साफियो नमस्कार, मैं राधी बगेर आप सभी का नवसा फित्या थी यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों, बेसे कंप्यूटर कोर्स की इस सीरीज में हम सीख रहे हैं MS Paint और यह इसका Part 5 है, इस Part के अंद्रगत आज हम दिसकस करेंगे ट्रॉप टूल के बारे में, रिसाइज टूल के बारे में और रोटेट टूल के बारे में तीनों ही टूल काफी इंपोरेंट टूल हैं, इन टूल्स को आप अगर इस्तिमाल करना सीख जारे हैं तो इससे आपका जो ड्रॉइंग करने का तरीका है, वो काफी ज़्यादा करके एफेक्टव हो जाएगा और एक अच्छी ड्रॉइंग आप कर पाएंगे तो टाइम जिसना करते हुए चलते हैं कंप्यूटर स्वीन पर और सीखते हैं दुस्तों सबसे पहले हम कीवोड से विंड्रों के साथ आर बटन दभाएंगे और यहां पर MК पहले से लखा हुआ नहीं आम को M S Pen लिखना है संस पॉक्र करना है है तो यह M S Pen का इंट्रफेस open होखरके आता है इस इंटरफेस पर अगर आप यहां पर देखेंगे इमेज गुरुप के अंदर ट्रॉप रिसाइज और रोटेट तो हमारे पास इन तूर्ज को प्रेक्टिस करना है या इन तूर्ज के बारे में ज्यादर जानकर जाए तो हमें एक पिक्चर की जरुवत होगी जिसे हम पिक्चर है मेमोरी में इतना स्पेस अपकूपाय कर रही है और इसके जो पिक्चल्स है वो 800 x 999 तो इसका मतलब यह है कि यह जो पिक्चर है यह स्क्रिन साइज से बड़ी है तो मैं से जूम आउट करता हूं और हम यह सेलेक्शन तूल का प्योंग करते हुए इस पिक्चर करता है आप के पिक्चर करने कर तो चूम ट्रॉल से सतमे करें कि हम में किलिक करेंगे जोए श्राइज और कि यह विंडव कुला और इसक्यू करने के लिए यह अपको रूरे के तो रिक्टार करने के दो तरी अगर आप चाहते हैं कि यह विट को 50% कर दिया जाए तो मेंटन आस्पक्त रेशियो अगर आप इसे यहां से मेंटन आस्पक्त रेशियो कर अब इसका साइज को एक्ति करते हो तो वर्टिकली इसको चेंज नहीं आते हैं तो फिर दुवारा से हम वही मेंटेनास प्रेशियो को ऊपर क्लिक रखेंगे और इसे 50% करेंगे तो आप देखेंगे कि इसका साइज 50% हो गया यानकि 400 पिक्सल और 500 पिक्सल में कंवर्ट हो गया कंट्रोल जेट करते हुए प्रिक्चर के पर हम आते हैं और रिसाइज पर पहुंसते हैं यहां पर अब हम इसे पिक्सल के साब से रिसाइज करेंगे तो अभी जो पिक्सल है वह 100% 800 पिक्सल से होरिजॉन्टल और वर्टिकल हैं आपके 999 यहां पर मैं इसे पिक को पूठाता हूं और यहां पर मैं चाहता हूं कि होरिजॉन्टर ही इसका जो पिक्सल हैं वह 400 500 रहें और और इसका जो वर्टिकल रहें यह इस तो आप देखेंगे कि मेमोरी में जो यह स्पेस करेगी तो यह हमें यहां से इस तरीके से पिक्चर को इस तरीके से इस पिक्चर को जो जाएगे करते हैं तो इस तरीके से आप में देखा कि पिक्चर को आप रिसाइज और इसक्यू कर सकते हैं कि अब हम आते हैं रोटेट पर दिखते हैं राइट 90 डिगरी रोटेट लेट 90 डिगरी और रोटेट 180 अगर आप इसे राइट साइट रोटेट कराना चाहते हैं तो है से आ गई अब इसके बाद हम कि इसे रूटेट करते हैं 180 डिग्री जैसे रूटेट कराएंगे तो यह पिक्टर एक्दम 180 हो जाएगी एक्दम उल्टी फिक्टर हो जाएगी तो इसमेंज हम इसे पुनाए 180 कर लेते हैं इससे यह सेम पोजीशन में पिक्टर पहुंच जाती ह अगलेब अगले नेक्ट है यह समझते हैं केंवास और इसी को मैं सेलेक्ट करके पूरी पिक्टर को इसे मुवग करीटा हूं और इसकी एक कॉंपी कर लेता हूँ, कॉंपी कर आपका हैलाइट कर जाएगा, जैसी में इसे पेस्ट करूँगा, पिक्चर मेरी इस तरीके से आजागी, इसे में थुड़ा टच करके रखता हूँ, अभी आप देखें कि पिक्चर की सेम कॉंपी बनकर के यहां पर आ गई है, अ सेम पिक्चर को अगर आप रूटेट राना चाहरे हो, यहां कि इस समय पिक्चर जो विजुलाइज कर रही हो, वह सेट कर रही है, तो आप इसे और जो फेसर वह सेट है, तो इसका मतलब यह है कि आप इसे और जो फिलिप करा लीजिए, तो सेम पोजिशन हो जाएगी, अब इसे आप वर्टिकली फिलिप कराते हैं, तो आप देखते हो, कि इसका एक प्रत्विम जो है, डाउन साइड बन जाता है, यहांनि बॉटम साइड आपको देखने को मिलता है, तो आप देखने इस साइड यह देख रही है, तो इस तरीके से हम रोटेट करते हैं, और आपको अमारे यह वीडियो पसंद आया है, तो मारे वीडियो को लाइक करिए, सेर करिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए, धन्यवार